दोस्तों, मैंने एक गार्लिक ब्रेड बनाई है। इसे हम लोगों ने ओवन में नहीं बनाएंगे, मैंने इसे जो है कढ़ाई में आप बना लीजिए या फिर किसी और बर्तन में, कुकर में बना लीजिए। और देखिए कितना इसमें ढेर सारा चीज़ है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो देर न करते हुए चलिए किचन में बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe बटन पर क्लिक करके चैनल को Subscribe कर लें। साथ ही पास में बने घंटे पर भी दबा दें और उसके बाद में ऑल पर क्लिक करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। गार्लिक ब्रेड बनाने के लिए मैंने जो है वो सबसे पहले एक बोल ले लिया है, उसमें जो है मैंने वन बाई फोर कप पानी लिया है। साथ में ही एक बड़ी चम्मच जो है मैंने यहाँ पर चीनी ले ली है और उसके बाद में एक चम्मच मैं यहाँ पर जो है वो ईस्ट डाल रहा हूँ। खाने का सोडा हो या फिर जो है बेकिंग सोडा वगैरह से जो है वो ये नहीं बन पाएगी, तो हम लोग यहाँ पर जो है वो ईस्ट जो है वो यूज़ करेंगे। और इस तरीके से आप इसे मिक्स कर दीजिए ताकि एक्टिवेट हो जाए ईस्ट। और इस तरीके से आप गार्लिक ब्रेड बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगी और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, बहुत ही आसानी से बन जाएगी और खाने में भी जो है वो काफ़ी बढ़िया लगती है। तो इस तरीके से जो है वो ईस्ट यहाँ पर एक्टिवेट हो गया है। इसके बाद में हम लोग क्या करेंगे कि जो है हम लोग इसमें, तो मैं यहाँ पर जो है वो एक कप यहाँ पर मैंने मैदा डाल दिया है और मैदे को इस तरीके से आप जो है वो छन्नी से छान लीजिए ताकि इसमें हल्की जो गुठली वगैरह हो वो भी अच्छी तरीके से जो है वो निकल जाएंगी। और इसके बाद में हम लोग क्या करेंगे कि इसमें जो है वो थोड़ा सा जो है सबसे पहले नमक डालेंगे। नमक आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस हल्का सा आधा चम्मच नमक यहाँ पर डाल दीजिए। साथ ही एक बड़ा चम्मच मैं यहाँ पर जो है वो मिल्क पाउडर यूज़ कर रहा हूँ। मिल्क पाउडर से जो है वो इसका टेस्ट हल्का सा जो है वो मीठा हो जाता है और खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगी। मतलब आपको मीठा लगेगा नहीं, बट जो है वो एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है। इसके बाद हम लोग थोड़ा सा पानी डाल के इसे जो है वो और डो लगाने के बाद में हम लोग इसे जो है वो छोड़ देंगे रेस्ट करने के लिए लगभग एक घंटे के लिए। एक घंटे में जो है वो हमारा मैदा अच्छी तरीके से रेडी हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाया था, उसके लिए मैं माफ़ी चाह रहा हूँ आटा लगाने वक्त। और बस आपको आटा सिंपल लगा लेना है और इसे ढक करके रख देना है एक घंटे के। साथ में ही मैंने एक कटोरी में जो है वो बटर ले लिया और एक बड़ा चम्मच जो है फाइन चॉप्ड लहसुन ले लिया है। और इसमें ही हम लोग थोड़ा सा ऑरिगेनो मना जो है वो मिक्स करेंगे और थोड़ी सी जो है वो चिली फ्लेक्स। इसका क्या करना है कि हम लोग जो गार्लिक ब्रेड बनाएंगे उसके ऊपर इसे जो है वो लगाने के लिए यूज़ करेंगे। और इस तरीके से जब आप लगा के बनाएंगे ना तो खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो इस तरीके से बटर वगैरह है जो है और लहसुन को अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर देना है और थोड़ी देर में हल्का सा जो है वो मेल्ट हो जाएगा। अगर आपको लग रहा है नहीं मेल्ट हो रहा है तो आप थोड़ा सा इसे हल्का सा गर्म कर दीजिए और इसे हम लोग जो है वो साइड में रखेंगे। और लगभग एक घंटा हो चुका है और हमारी डो देखिए कितनी बढ़िया तरीके से तैयार हो गई है। लग रही है ना एकदम बहुत ही बढ़िया तरीके से। इसमें हवा भर गई है तो इस तरीके से आप पंच मार दीजिए और सारी हवा जो है वो इसकी निकल जाएगी। और इस तरीके से जो है वो देखिए ईस्ट की वजह से ही इतना जो है वो अच्छी तरीके से फूला है। अदरवाइज़ आप बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर डालेंगे तो वो बात बिल्कुल भी नहीं आ पाएगी। अब थोड़ा सा मैंने सूखा जो है वो मैदा डाला है और इसे डो को हम लोग जो है वो एक फ्लैट जगह पे अच्छी तरीके से फैला लेंगे, क्योंकि हम लोगों को इसे जो है वो बेलना है भी और थोड़ा सा बड़ा करना है।
पहले पाँच मिनट हम लोग इसे अच्छी तरीके से जो है वो हाथ से मलेंगे ताकि जो है वो मैदा एकदम बढ़िया सा एकदम स्मूथ हो जाए, बहुत ही अच्छी तरीके से तैयार हो जाए। और इस तरीके से आप जो है गार्लिक ब्रेड बनाइए, बहुत ही बढ़िया लगती है और बिल्कुल जैसी मार्केट में मिलती है ना, सेम वैसी ही लगेगी। जब भी आपका मूड हो आप इस तरीके से गार्लिक ब्रेड घर पर बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं। आपको ओवन की कोई ज़रूरत नहीं है, आप कढ़ाई में बना लीजिए, कुकर में बना लीजिए और बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो इस तरीके से हमारा मैदा यहाँ पर तैयार है। अब हम लोग जो है इसे साइड में रखते हैं थोड़ा सा और तब तक मैंने क्या किया, गैस पर इस तरीके से एक बड़ा बर्तन रख दिया है और इसके ऊपर आप स्टैंड रख दीजिए। स्टैंड नहीं है अगर आपको तो जो है एक कटोरी रख लीजिए। हमें इस बर्तन को अभी प्रीहीट करना है और उसके बाद में क्या करिए कि इसमें जो है मैंने मीडियम फ्लेम पे गैस जो है वो जला दिया और इस तरीके से स्टैंड रख दिया है और ऊपर आपको ढक्कन रखने के लिए इसे लगभग जो है मीडियम फ्लेम पे आपको 15 से 20 मिनट प्रीहीट करना है। हम लोग क्या करते हैं कि इस तरीके से इसे जो है वो बेल लेते हैं और बेलने के बाद में क्या करना है कि आप इस तरीके से बेलिए कि ये किनारे पे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रहना चाहिए। मतलब आप किनारे के साइड पे ज़्यादा प्रेशर डालिए तो ये चारों तरफ से बढ़िया सा जो है वो इक्वल बराबर हो जाएगा। और जिस तरीके से चपाती बेली जाती है ना, वैसे ही आप इसे आराम से बेल लीजिए और बहुत ही जल्दी फटाफट बन जाएगा। और इस तरीके से जो है मैंने यहाँ पर बेल के मैं तैयार कर लेता हूँ। आपको जो है बेलने में थोड़ी दिक्कत हो तो आप मैदा वगैरह यहाँ पर लगा के और इस तरीके से आपको बड़ी सी जो है वो रोटी वगैरह ऐसी बना लेनी है। इसके बाद में दोस्तों मेरे पास यहाँ पर केक टिन है। अगर आपके पास केक टिन नहीं है तो क्या करिए, कोई भी आप प्लेट ले लीजिए और इस पर थोड़ा सा जो है वो बटर इस तरीके से लगा दीजिए। और बटर लगाने के बाद मैं यहाँ पर जो है वो एक बटर पेपर मेरे पास है, मैं इसे इस तरीके से जो है वो पूरा फैला के रख देता हूँ। अब इसके ऊपर भी आपको जो है वो अच्छी तरीके से जो है वो बटर अप्लाई कर देना है। अगर आपके पास केक टिन नहीं है तो आप कोई भी, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप कोई भी जो है वो स्टील की बढ़िया सी फ्लैट जो है वो प्लेट ले लीजिए बड़े साइज़ की और बस उसके ऊपर आपको इस तरीके से बटर लगा देना है और बटर पेपर जो है वो लगा के फिर थोड़ा सा बटर लगाना है और इस तरीके से आप जो है वो इसे अच्छी तरीके से यहाँ पर रख दीजिए और बस आपका काम हो जाएगा। तो गार्लिक ब्रेड जो हम लोग बनाएंगे उसके लिए हम लोगों ने जो चपाती टाइप की बना रखी है ना बड़ी सी, वो रख दी है। इसके बाद में हम लोगों ने जो बटर और गार्लिक, ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स वगैरह मिक्स किए थे ना, उसे अच्छी तरीके से ब्रश की मदद से या फिर चम्मच से आपको ब्रेड के ऊपर अच्छी तरीके से फैला देना है। साथ ही मैं यहाँ पर मोज़रेला चीज़ का यूज़ कर रहा हूँ, तो मैंने उसे भी जो है वो कद्दूकस कर लिया था। एक आता है जो ऑलरेडी पहले से ही जो है वो छोटे-छोटे उसके पीसेस होते हैं, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद में हम लोग इसके ऊपर थोड़ा सा ऑरिगेनो, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे। आप अपने मर्जी के हिसाब से जो है वो यहाँ पर चीज़ डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। और इस तरीके से आपको क्या करना है कि जो है वो अच्छी तरीके से फोल्ड कर देना है, इसे चिपका देना है। इतना अच्छी तरीके से चिपकाना है ताकि जो है वो चीज़ हमारा मेल्ट होने के बाद में बाहर नहीं आना चाहिए। तो आप बढ़िया तरीके से इसे चिपकाइए, अच्छी तरीके से जो है वो दबा दीजिए और देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ना, बिल्कुल वैसी ही लगेगी जैसी मार्केट में लगती है। और इस तरीके से आप उंगली की सहायता से इसे अच्छे से जो है वो चारों तरफ से प्रेस कर दीजिए और बस आपका काम बहुत ही आसानी से हो जाएगा। और इस तरीके से मैंने इसे दबा दिया और हमारी गार्लिक ब्रेड जो है वो बर्तन के अंदर जो हमने प्रीहीट होने के लिए रखा था ना, उसके अंदर जाने के लिए तैयार है। बहुत ही बढ़िया तरीके से आसानी से यहाँ पर सिक जाएगी। इसके बाद में क्या करेंगे कि हम लोग जो बटर वगैरह तैयार किया था ना गार्लिक, उसमें मैंने थोड़ा सा पहले धनिया भी मिला दिया था और उसे भी जो है हम लोग यहाँ पर अच्छी तरीके से अप्लाई कर देंगे। और बस जो है वो हम क्या करेंगे कि अब जो है वो अच्छी तरीके से आपको लगाना है, जो भी आपको बचा हुआ है थोड़ा सा वो भी आप यहाँ पर लगा लीजिए। और लगाने के बाद में देखिए कितना बढ़िया तरीके से तैयार हो गई है। अब हम लोग इसमें कट लगाएंगे। कट आपको जो है वो हल्का सा कट लगाना है, ऐसा नहीं कट लगाना है कि जो अंदर तक कट नहीं करना है, नहीं तो क्या होगा कि चीज़ जो है वो कट से ही बाहर आने लगेगा। तो आपको हल्के हल्के कट लगा देने, इस तरीके से आप कट लगा के और सीधे जो है हम लोग इसमें बर्तन के अंदर रख देंगे। आप थोड़ा सावधानी से रखिए क्योंकि बर्तन जो है वो बहुत ही ज़्यादा गर्म है। तो इस तरीके से आप किसी कपड़े से पकड़ के और या इस तरीके से आराम से रख दीजिए। और उसके बाद फटाफट जो है हम लोगों को ढक्कन लगाना है और गैस का फ्लेम जो है यहाँ पर आप मीडियम कर दीजिए और मीडियम करने के बाद में 20 से 25 मिनट के लिए भूल जाइए। उतने में ही आपकी जो है वो ब्रेड एकदम बढ़िया तरीके से तैयार हो गई है। देखिए कितना अच्छा सा इसमें कलर आया। अगर आपको कम लग रहा है तो आप जो है 2-4 मिनट और बढ़ा सकते हैं। और बस इसे हम लोग जो है वो अब बाहर निकाल लेते हैं। और काफ़ी गर्म है, थोड़ा सा हल्का सा जो है वो इसे छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए। उसके बाद हम लोग इसके पीसेस जो है वो कट कर लेंगे। और देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ना, वो चारों तरफ से बहुत ही अच्छी तरीके से जो है वो सिकी हुई है। अब इसके बाद यहाँ पर हम लोग जो है वो बटर पेपर हटा देते हैं और हटाने के बाद में इसके जो है वो पीस कर लेंगे। थोड़ा सा साइड से आपको लग रहा होगा फट गया है क्योंकि चीज़ काफ़ी ज़्यादा था, बट कोई बात नहीं, खाने में बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। तो इस तरीके से आप जो है वो चाकू की मदद से या फिर पिज़्ज़ा कटर की मदद से आप इसके जो है वो पीसेस यहाँ पर कर सकते हैं। और देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ना, लग रही है वैसी जैसी डोमिनोज़ में मिलती है। और इस तरीके से जो है मैंने इसके सारे पीसेस जो है वो कट कर दिए हैं। मैं आपको एक पीस जो है वो तोड़ के दिखाता हूँ कि इसके अंदर कितना ढेर सारा चीज़ है। बहुत ही चीज़ी बना है और ये मुंह के अंदर जाएगा ना तो आपको मज़ा ही आ जाएगा, चीज़ का धमाका होगा। और गार्लिक ब्रेड आप बनाइए तो आप मोज़रेला चीज़ ही यूज़ करिए। अगर आप चीज़ क्यूब वगैरह यूज़ करेंगे ना तो वो चीज़ इतना खिंचेगा नहीं और उसमें बहुत ढेर सारा जो है वो चीज़ क्यूब यूज़ होगा। तो आप यहाँ पर आपको मोज़रेला चीज़ ही यूज़ करना है। और इसके बाद में देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ना, देखिए कितना ढेर सारा चीज़ है, बहुत ही चीज़ी है, खाने में बहुत ही टेस्टी है। और इस तरीके से आप जो है अपने घर पर इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए। सभी को ये गार्लिक ब्रेड बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है और नीचे से भी बहुत ही बढ़िया तरीके से सिक के तैयार हुई है। तो अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई है तो अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ में इसे ज़रूर शेयर करिए।
तो अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को Subscribe करके जो पास में बेल आइकन होता है उसे भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालता हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और बस दोस्तों जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
Alright, alright, alright.